उस तो दुनिया के मशूर पहलवान दारा सिंग से हारने वाले इस लंबे चोड़े पहलवान का नाम था किंग कॉंग किंग कॉंग की हाइट 6 फूर ती और वजन था 200 किलो और दारा सिंग की हाइट थी 6 फूर 2 इंच और वजन था सिर्फ 127 किलो किंग कॉंग का जन्म 1909 में हंगरी के अंदर हुआ था और इन्होंने अपने प्रोफेशनल करियर की शुरुआत भारत के अंदर 1937 में करी थी इंडिया के अंदर एक बॉलिवोड फिल्म में किंग कॉंग का रोल प्ले करने के बाद इनका नाव किंग कॉंग पड़ा था इनका पैदाईशी नाम था एमीले साजा 1945 में लाहोर के अंदर किंग कॉंग में दो लाख लोगों के सामने हमीदा पहलवान जी से एक मैच लड़ा था किंग कॉंग ने यॉरप के लगबग सारे खिलाडियों को हरा दिया था हारे वे खिलाडी इन्हें अक्सर उक्साया करते थे कि तुम में अगर हिम्मत है तो दा ग्रेट गामा पहलवान से लड़के दिखाओ लेकिन तब तक ग्रेट गामा रिटायर हो चुके थे इसलिए सारी दुनिया को एक खतरनाक मैच देखने को नहीं मिल पाया एक बर अस्ट्रेलिया के अंदर जपान के रिक्की दोजन नाम के पहलवान से इनका मैच लगबग साड़े तीन गंटे चला था किंग कॉंग, दारा सिंग, दग्रेट गामा ये लोग ऐसे पहलवान थे इनकी चड़नों की धूल बराबर भी ना तो आज की डेट में भी कोई पहलवान है ना ही होगा